फ्रेंड्स मेरे दो चार ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जैसे नितिन बाबू, गगन सर्मा, अजहर, रिया सतुल्ला और अप्रोच 2M आप सभी ने कमेंट बॉक्स में पूछा कि सीख या साउट का क्या इस्तेमाल है तो आइए फ्रेंड्स इस कंसेप्ट को समझें बहुत आसान कंसेप्ट हैं उमीद करता हूँ कि आप पूरी बात समझेंगे फ्रेंड्स अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकान को हिट करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो आएए फ्रेंड्स इस रेसन की शुरुवात करते हैं फ्रेंड्स सिख मतलब ढूटना तलास करना या फिर चाहना जैसे तो इस सेंटेंस का मिनिंग हुआ मैं किसी हल के तलास में हूँ मैं किसी नतीजे के तलास में हूँ फ्रेंड्स सिख का पाश फॉर्म शॉर्ट होता है और इसका मतलब होता है तलास था या धूढ़ा या चाहता था जैसे या उससे एक नया पोजीशन की तलास थी या वो एक नया पोजीशन चाहता था आए फ्रेंड्स अगला जामत देखते हैं कि आफ्रीका में रनने वाले रिफ्यूजीज मदद की तलास में हैं या वे मदद चाहते हैं तो फ्रेंड्स अगला जाब की तलास में था या वो तुम्हारे सवालों का जवाब चाहता था तो फ्रेंड्स उमीद करता हूँ कि आपने इस समझा सिक मतलब किसी चीज के तलास में होना या किसी चीज को डोड़ना या किसी चीज को चाहना आये फ्रेंड्स कुछ और एक्जामपल्स देखते हैं ताथि आप इस बात को और अच्छा से समझ सकें मैं अपनी जिंदगी में साकून की तलाश में हूँ तो फ्रेंड्स इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे आये फ्रेंड्स एक एक एक्जामपल और देखते हैं तो फ्रेंड्स इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे तो फ्रेंड्स उमीद करता हूँ कि आपको सीख या शॉट का इस्तेमाल समझ में आया कि जब आपको कहना हो तलाश में होना या चाहना तो आप सीख और पांच टेस्ट में सौट का इस्तेमाल करेंगे फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फिर मिलेगे कुछ और अच्छे लेसंस के साथ तब तक के लिए बाए